नमस्कार दोस्तों गेता की रसोई एंड ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है तो आज हम चा रहे हैं खेत में मक्की के खेत में भुट्टे लेने तो आप लोग भी चलिए हमारे साथ और देख नीचे हमारे खेत के भुट्टे कैसे हैं और हमारा वीडियो कैसा लगा वो भी कमेंड करके बताएगा और हाँ अगर हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कर नीचेगा और पर लाइक और प्रेश करना ना भूले थाकि हमारा कोई भी नए वीडियो आए और आप तक हमारा पहुचता रहे, तो आप लोग इदर देख सकते हैं, हम पहुच चुके हैं लगबद खेत में अर थोड़ा सा और रह गया है, थोड़ा सा और चलेंगे, तो हम जा रहे हैं, हमारे ताउ है, उनकी बेटी है आगे, और पीछे जो वीडियो बना रहे हैं, वो हमारी नना दें, साथ में लक्की बी जा रहे हैं। इनको तो खेत में बहुत अच्छा लगता है बहुत जादा पसंद में गाना। हमारा ये वीडियो आप लुगों कुर सादा ये जा रचार एंगो और वीडियो अच्छे-च्छे से लाने की कोशिश करेंगे तो इधर हम टन ले लिये थे मक्के के खेत में तो आप लोग देख लीजिए चारो तरफ बुटे-बुटे ही लगे है चारो तरफ बुंटे ही लगे है तो मैंने वह आगे एकी को कर दिया था और इधर मैं खड़े होके कुछ बोलने लग गई थी अपनी ननस से मैंने कुछ बोला था खड़े होके और फोन मागने लग गई थी तो इधर मैं थोड़ा सा आगे से क्लिप शूप किये थे मैं वहाँ पे रुख गई थी तो आगे से लक्की ने ले लिया था फोन को इधर हम जस्ट एकदम खेत में पहुच चुके हैं इसी खेत से हमें बुट्टे तोड़ने हैं तो हम आप लोगों को तोड़ के भी दिखाएंगे और यह हाँ कटैल का पेड़ है आप लोग देख लीजिए अभी कटैल का सेजन कतब हो गया इसलिए नहीं लगा नहीं इसमें बहुत ज़्यादा कटैल भी लगते हैं तो यह चारो तरफ का भी हुआ है धूप थोड़ा सा था तो इसलिए कम दिख रहा था कि माकी बादल भी थोड़े थोड़े से हो रखे थे तो हम मकी के खेत में गुश गया है और हम जो है ना काटने लग गया है मुंटे के मुंटो को काटेंगे एक एक करके अच्छे से देख देख के काटेंगे हमारा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज कमेंट बोक्स में कमेंट करके बताएगा और हमारे ये वुट्टे का खेत कैसा लगा आपको वो भी बताएगा और अगर आप लोगों को किसी और का वीडियो चाहिए खेत में तो वो भी बताईएगा मैं वो भी दिखाऊंगी आप लोगों को तो इधर हम अंदर गुष चुके थे लगबग मैं आती खेत के बीच में पहुच गई थी अंदर और ये जो वीडियो सूट कर रहे थे लग्ती थे इनको बहुत पसंद है खेत में गुष न तो इधर मैं देख देख कर पूरा भुंटे को तोड़ रही थी पूरे भुंटे को जो है ना चेक कर लेते हैं किसमें दाने हैं किसमें नहीं हैं उसी तरीके से हम जो है काटेंगे और इधर ये पेड में देखना तीन भुंटे लगे एक साथ किसी किसी में दो लगे होते हैं इसमें तीन लगे हैं और तीन में एक तयार हो गया था दो अभी तयार नहीं हुए थे और इधर हमने जो भुंटा है ना आपको छील के दिखाया था तो अच्छे से इसको भी मैं जरसे एकदम काट लेती हूँ तो इधर हमने सारे भुंटे काट लिये थे मुझे जितनी जरूरत थी मैंने उतने भुंटे ले लिये थे और मैं खेत के बाहर आ गई थी पेल के नीचे और यह जो है ना इधर टूबेल लगा है जिससे खेत में मतलब पानी की सिचाई होती है जो खेतों में पानी दिया जात यह टूब बेल है और इसको इंजन भी बोलते हैं हमारे यह आप लोगों क्या बोलते हैं बताना मुझे और अब हम जो ना पेड़ से बुंटे अलग कर लेती हूँ और मैं खेत में भी ऐसे अलग अलग तोड़ सकती थी लेकिन वो क्या है ना फिर यह पेड़ खराब हो जाते हैं जरसे ही काटना उचित मानते हैं या पे जरसे काटना जादा अच्छा रहता है तो फिर लोग चोरी करके ले जाते बहुत जादा और क्या बोलते हैं पता नहीं चलता फिर इसलिए जरसे काटना जादा अच्छा रहता है दिरे दिरे मैंने सारे भुंटो को अलग करना ह और पेड़े, तो मैंने लगबख जो दस बुट्टे लिये थे, सारे भुंटो को मैंने अलग कर लिया है, और आप लोग देखते रही है, बने रही हमारा वीडियो, आप लोगों को कैसा लगाद, प्लीज बताना, कमेंट बोक्स में, कमेंट करके, और इधर जो है न, मैं सार तो मैंने थैले में रख लिये थे और मैं चल दी थी तोड़के बुंटे और ये आगे-ागे लगी जा रहे थे तो आप लोग देख सकते हैं कितना जादा सुंदर लग रहा है बुंटों के साथ में बहुत जादा अच्छा लगता है मुझे तो ऐसा लगता है कि मैं सारा दिन खेत में ही रुख जाओं और ठंडा भी बहुत लगता है इदर क्योंकि खेतों में बहुत जादा हर्याली बगएरा ही है तो इसलिए जादा ही अच्छा लगता है तो आप लोग इदर का मौसम भी देख लीजिए ये उदर जो ना है तोरई का केत है और इदर ये सनई के प अब हम चल दिये हैं घर की तरफ और लगबख घर की पास में ही खेत है थोड़ा सा दूरी पे है हमारे घर से सामने दिखता है तो अब हम घर के तरफ जा रहे हैं एक एक तरफ थैले को पकड़ लिया वो तक गई थी क्योंकि उसमें 20 भूंटे थे दस मेरे थे और दस वो ज जरूरत ही हमने उतने ही तोड़ लिये थे बाकी ये घर के सामने जो ज़स्ट खेत है उसको भी मैंने थोड़ा सा दिखाया है आप लोगों को तो अब हम घर पहुंच चुके हैं बुंटे दिखा दिये आपको ये हम अपने घर के दरवाजी से दिखा रहे हैं बिल्कुल ज अब तुम्हाँ में आग को चला लिया है आग जलाके इसको मैं मतलब पंकी से बुनेंगे तो मैं दूसरा काम करने लग गई थी मम्मी ने वो लालाओ में बून देती हूं क्योंकि मुझे जो है ना धुआ बहुत जादा लुक्सान करता है कासी याने लगती है और मतलब तो मम्मी भूंजने लग गए थी इधर तसले में बुन्टे आप लोग देख दीजिए हमारे यान बुन्टे कैसे बुन्टे हैं और किस तरीके से बुन्टे खाते हैं और आप लोगो किस तरीके से बुन्टे हैं वो भी रताएगा मुझे तो इसे पंकी के सारे से हावा कर कर दघ्राइंगे और आज जो है आपक्छे से बन जाएगी और भुंते जो है न अच्छे से चटेश्टस दूनेंगे सब्जी काट रहे थी तो कि खाने का टाइम भी हो रखा था तो मैं सोची साथ साथ में खाना का भी तैयारी कर लेती हूँ मम्मी भुंटे मुनेंगी फिर हम लोग खाएंगे उदर सब्जी का तड़का लगा देंगे तो सब्जी बने की कुछ बोल रहे थी मेरा वीडियो क्यों बना रहे हो और ये बुंटे लगबग बुन चुके थे थोड़े से बचे थे वो भी बुन गए थे तो अब हम इसमें ये काला नमक जो घर में मम्मी ने बनाया था वो है और निम्बू है मैं इनको चारो तरह बुंटों में लगा देती हूँ निम्बू को नमक से बहुत ज़्यादा अच्छ हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और बेल आइकन प्रेश करना ना भूले ताकि हमारा नए वीडियो की नोटिवेशन आप तक पहुशती रहे तो फाइनली हमारे वुंटे जो हैं वो अच्छे से तयार हो चुके थे और हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेए और हमारा पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार